जय हिंद साथियों। तो SSC GD constable के मेडिकल गाइडलाइंस में कुछ चेंजेस किए गए हैं। हालांकि ये चेंजेस पिछली भर्ती से ही हो चुके हैं, तो अब की बार जो मेडिकल होगा वो इसी के गाइडलाइन से होगा, क्योंकि पहले जो भर्ती होती थी, अभी आपने देखा होगा 2021 की भर्ती में री मेडिकल में ज़्यादा टाइम नहीं मिला था। तो बहुत सारे बच्चे कह रहे थे कि ज़्यादा टाइम क्यों नहीं मिला, क्योंकि पहले जो भर्ती होती थी अगर किसी को री मेडिकल मिलता है तो उनका मेडिकल जो फिर से होता था वो लगभग 1 से 2 महीने के बाद ही होता था। किंतु पिछली बार से ऐसा नहीं है। पिछली बार लगभग किसी किसी का तो 24 घंटे में और किसी किसी का 2 से 3 दिन में री मेडिकल भी कंडक्ट हो गया और इसमें बहुत सारे कैंडिडेट बाहर हो गए। तो यहाँ पर इस बार का क्या क्राइटेरिया है, क्योंकि इस बार भी इसी नियम के तहत आपके मेडिकल होंगे। तो मेडिकल का गाइडलाइंस आप पढ़ सकते हैं, पूरा PDF मैं आपको टेलीग्राम पर प्रोवाइड करा दूंगा और जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं मैं आपको इस वीडियो में बता दूंगा। तो वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा एंड चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल पर जरूर क्लिक कर लीजिएगा। सभी इंपॉर्टेंट लेटेस्ट अपडेट आपको हमारे चैनल पर मिल जाएगा। और देखिए फ्रेंड्स, बहुत सारे कैंडिडेट ये कह रहे हैं कि हमारा मेडिकल में नाम आएगा या फिर नहीं आएगा, कट ऑफ कितना जाएगा। तो देखिए सभी अपनी तैयारी करते रहें, क्योंकि आपको भी नहीं पता कि आप अपने मेडिकल में फिट होंगे या फिर अनफिट होंगे। तो न्यू भर्ती की आप तैयारी करते रहें और न्यू भर्ती की तैयारी के लिए बेस्ट बुक के बारे में बात करें तो आपको चक्षु पब्लिकेशन की मिल जाती है। ये बुक आने वाली भर्ती के लिए लेटेस्ट पैटर्न के बेस पर तैयार किया गया है, जिसके जरिए आप अपनी तैयारी को कंप्लीट कर सकते हैं और अपने सिलेक्शन को निश्चित कर पाएंगे, क्योंकि इसमें हर एक चैप्टर का हर एक पॉइंट कवर किया गया है। सभी कॉन्सेप्ट इसमें आपको देखने को मिल जाएंगे। तो इसके जरिए आप निश्चित ही अपने सफलता को श्योर कर पाएंगे। इसे आप ऑनलाइन बाई कर लीजिएगा। इसमें आपको प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन भी देखने को मिल जाएंगे। जो प्रीवियस ईयर में क्वेश्चन आए हुए हैं लेटेस्ट भर्ती के, उसके भी क्वेश्चन इसमें डाले गए हैं। तो इस बुक के जरिए आप निश्चित ही अपनी सफलता को श्योर कर पाएंगे, अपनी तैयारी को बेहतर कर पाएंगे। और फ्रेंड्स, इसका प्रैक्टिस सेट भी आता है, तो प्रैक्टिस सेट को भी आप बाई कर लीजिएगा, जिससे कि आपका कॉन्फिडेंस बूस्ट होगा और आपका टाइमिंग मैनेज होगा। तो बुक एंड प्रैक्टिस के जरिए आप अपनी तैयारी को बेहतर कर सकते हैं और अपने सिलेक्शन को निश्चित कर सकते हैं। दोनों का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, उसे आप बाई कर लीजिएगा। तो यहाँ पर देखिए, सबसे पहले उनका जो डाउट आता है कि क्या वहाँ पर पीएसटी फिर से होगा, अर्थात हाइट वेट चेस्ट फिर से मेजर होगा, क्योंकि आपको पता होगा कि फिजिकल के टाइम आपका पीएसटी हुआ होगा। तो जी हाँ फ्रेंड्स, वहाँ पर मेजर नहीं होगा, किंतु जो आपका पीएसटी में लिखा गया है वही इनको लिखना पड़ेगा। हो सकता है कि वो मेजर कर ले, किंतु अगर आप एक बार हाइट चेस्ट में पास हो गए हैं पीएसटी में तो वहाँ पर आपको बाहर नहीं करेंगे, भले ही आपका थोड़ा सा कम होगा तो वो मैनेज कर लेंगे। यहाँ पर दिया भी गया है, यहाँ पर दिया गया है recruiting medical officer will mention physical standard in the medical examination form as recorded by PST board.
और यहाँ पर देख सकते हैं recruiting medical officer need not record to physical measurement, अर्थात इनका कहना यह है कि वो फिजिकल मेजरमेंट को फिर से रिकॉर्ड नहीं करेंगे, बल्कि जो पीएचडी बोर्ड के द्वारा रिकॉर्ड किया गया है वही इन्हें मेडिकल फॉर्म में मेंशन करना होगा। तो अगर एक बार आप पास हो गए हैं तो दोबारा आप फेल नहीं होंगे। और यहाँ पर बहुत सारे लोगों का ये डाउट आता है, देखिए इसमें यह भी बताया गया है कि अगर पीएचडी बोर्ड के द्वारा यहाँ पर जो हाइट में थोड़ा बहुत अगर कमी है, पीएचडी बोर्ड से यहाँ पर कम निकलता है 0.5 सेंटीमीटर, तो भी उन्हें एक्सेप्ट कर लिया जाएगा। यहाँ पर ये चीज़ें दी गई है। उसके बाद यहाँ पर देखिए वेट को लेकर बहुत सारे लोगों को डाउट आता है, तो यहाँ पर यह भी कहा गया है कि वेट अगर आपका ज़्यादा है 5 kg plus minus यहाँ पर हो सकता है। यहाँ पर दिया गया है minimum and maximum limit में भी एक्सेप्टेड। इनका कहना यह है कि अगर आपका मिनिमम वेट या फिर मैक्सिमम वेट प्लस 5 kg कम ज़्यादा है तो वो एक्सेप्ट कर लेंगे, बाकी ज़्यादा कम नहीं होना चाहिए, ज़्यादा कम होगा तो ये बाहर कर देंगे। उसके बाद यहाँ पर हम नेक्स्ट बात कर लेते हैं मेडिकल के बारे में। पीएचडी के बारे में तो आपने जान लिया होगा कि पीएचडी में बाहर नहीं करेंगे, वेट 5 kg plus minus है तो भी चल जाएगा। उसके बाद यहाँ पर आता है मेडिकल में क्या क्या होगा। यहाँ पर देख सकते हैं स्टेप फर्स्ट दिया है, यहाँ पर आई चेक होगा, विजन होगा, ईयर एंड हियरिंग होगा, नोज होगा, ओरल कैविटी होगा, डेंटल पॉइंट होगा। तो यहाँ पर सारे पॉइंट दिए गए हैं और विथ यहाँ पर फिगर से आपको समझाए गए हैं कि आपका कैसा होना चाहिए। यहाँ पर देख सकते हैं नोज का कैसा पॉइंट होना चाहिए, दांत का कैसा पॉइंट होना चाहिए, तो फिगर के साथ इस पीडीएफ में समझाया गया है। तो इस पीडीएफ को आप अच्छे से रीड कर सकते हैं अगर आपको कोई प्रॉब्लम होगा। यहाँ पर देख सकते हैं। और देखिए दांतों की बात करें तो दांतों में आपको 14 पॉइंट लाना होता है। यहाँ पर दिया गया कि मिनिमम जो है वो 14 होना चाहिए और टोटल पॉइंट 22 होते हैं। उसके बाद यहाँ पर हम नेक्स्ट बात कर लेते हैं, देख सकते हैं और सब कुछ इसमें दिया गया है। यहाँ पर देख सकते हैं चेस्ट का आपका जो होना चाहिए वो कुछ इस तरीके से यहाँ पर देख सकते हैं, पिचका हुआ नहीं होना चाहिए और ज़्यादा उभरा हुआ भी नहीं होना चाहिए। नॉर्मल क्या है वो भी इसमें बताया गया है। यहाँ पर देख सकते हैं क्या नॉर्मल है और क्या रिजेक्टेड है वो सब कुछ इसमें बताया गया है। और यहाँ पर भी दिया गया है, हैंड का देख सकते हैं, नोकनी का देख सकते हैं, कैरी एंगल का देख सकते हैं, तो सब कुछ इसमें बताया गया है। आप लोग इसके अकॉर्डिंग देख लीजिएगा। यहाँ पर इस तरीके से होगा तो ये रिजेक्टेड होगा। और चीज़ें यहाँ पर देख सकते हैं, ये नोकनी के बारे में दिया गया है कि इस तरीके से होगा तो ये रिजेक्टेड होगा। उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं बताया गया है कि कैसे आपको चेकअप किए जाएंगे। और यहाँ पर देख सकते हैं ये फ्लैट फुट के बारे में बताया गया है कि फ्लैट फुट कैसा होना चाहिए। उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं नेक्स्ट बताया गया है कि आपका पैर कैसा होना चाहिए, क्योंकि देखिए बहुत सारे लोगों का पैर ऐसा होता है तो ये रिजेक्टेड हो जाएगा। आपका सिंपल सा होना चाहिए, ज़्यादा यहाँ पर घुमा हुआ नहीं होना चाहिए। और यहाँ पर देख सकते हैं ये पैर के बारे में बताया गया है कि बिल्कुल सीधा होना चाहिए, ना इस तरीके से होना चाहिए, इस तरीके से नहीं होना चाहिए। तो ये सारे पॉइंट आप देख लेंगे और जो भी आपका डाउट आता है इसके बारे में अच्छे से यहाँ पर पढ़ सकते हैं। सारी चीज़ें यहाँ पर डिस्कस की गई है जिससे कि आपको कोई भी प्रॉब्लम ना हो। यहाँ पर देख सकते हैं इस तरीके से आपका पूरा जो पीछे का रीढ़ की हड्डी होती है वो बिल्कुल स्ट्रेट होना चाहिए। तो सारी चीज़ें यहाँ पर डिस्कस की गई है, आप इसे पढ़ सकते हैं। यहाँ पर प्राइवेट पार्ट्स के बारे में भी दी गई है, इकोसील के बारे में दी गई है, यहाँ पर पाइल्स के बारे में दी गई है, सारी चीज़ें यहाँ पर दी गई है। आप इसे अच्छे से रीड कर सकते हैं। पीडीएफ मैं आपको टेलीग्राम पर प्रोवाइड करा दूंगा। और यहाँ पर देखिए जो सर्जरी के बारे में भी इसमें दिया गया है। और देखिए जो नॉर्मल सर्जरी होती है उसका जो ड्यूरेशन होना चाहिए वो 6 मंथ से ज़्यादा होना चाहिए। 6 मंथ से ज़्यादा है तो वो एक्सेप्टेड होगा। बाकी किसी किसी का 3 मंथ का है और डीएनएस अगर आपका है तो उसका मिनिमम ड्यूरेशन 1 मंथ का है। तो वो मैं टेलीग्राम पर प्रोवाइड कर दूंगा, आप उसे अच्छे से रीड कर लीजिएगा। और यहाँ पर हाइट वेट का चार्ट आप देख सकते हैं, इन्होंने दिया गया है। बाकी कोई डाउट आता है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ लीजिएगा और ये पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा। चलिए बाकी कोई डाउट है कमेंट कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।